Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए सुंदर सा प्यारा सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो ये ड्रेस मैंने पाँच नंबर के kanha ji के लिए बनाई है। आप चाहो जिस भी नंबर में इस ड्रेस को बना सकते हो और कलर आपकी चॉइस है। आप एसेसरीज़ के लिए, डेकोरेशन के लिए कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी आपकी चॉइस है। मैंने सभी नंबर के kanha ji ki choli अपने चैनल पे डाली हुई है, आप चैनल पे जाके देख सकते हो और वहाँ से इजी तरीके से बनाना सीख सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए, पाँच नंबर की चोली मैंने बना के तैयार कर ली है। पाँच नंबर की चोली की वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ जाके आप इसे इजी तरीके से बनाना सीख सकते हो। तो चलिए आगे का घेरा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका एक फ्लैट घेरा बना के तैयार करेंगे। क्रोशिया मैंने यहाँ टू पॉइंट फाइव एम एम का लिया है। तो एक चैन मैंने यहाँ बना ली है, फिर एक और दो तीन, उसके बाद नेक्स्ट चेन में हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और सेम प्लेस पे एक और। तो तीन की एक चेन को हमेशा एक डबल क्रोशिया मानेंगे। फिर नेक्स्ट में हमने दो बना लिए हैं, फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट में दो, फिर नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चेन में दो डबल क्रोशिया, एक, फिर सेम प्लेस पे एक और। तो इस तरीके से हम राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो देखिए हमारे फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया है। तो लास्ट में हमारे एक ही चेन में दो डबल क्रोशिया आए हैं। अब जो तीन की एक चेन थी, इसकी थर्ड चेन में हम इसको यहाँ स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर नेक्स्ट राउंड, तो पहले एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट चेन में हम दो बनाएंगे। एक ही चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, सेम प्लेस पे एक और। तो तीन की एक चेन को हम हमेशा एक डबल क्रोशिया काउंट करते हैं। फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट में हमने दो बनाए हैं, दो डबल क्रोशिया के ऊपर दो आ गए हैं। फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट चेन में हम दो बनाएंगे, एक ही चेन में एक दो। तो सेकंड राउंड में हम हर थर्ड चेन में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, तो राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो देखिए हमारे सेकंड राउंड में यहाँ कंप्लीट हो गया है। लास्ट में हमारे पास दो डबल क्रोशिया एक ही चेन में। अब जो तीन की एक चेन है उसके थर्ड चेन में हम इसको यहाँ स्लिप स्टिच कर देंगे। अब फिर से नेक्स्ट राउंड में एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में, फिर नेक्स्ट में, देखिए, इससे पहले हमने हर थर्ड चेन में दो डबल क्रोशिया बनाए थे। अब हर फोर्थ चेन में हमें यहाँ दो डबल क्रोशिया बनाने हैं एक ही चेन में। देखिए, तीन की एक चेन को हम एक मानेंगे, फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट में एक, फिर फोर्थ चेन में हमने दो डबल क्रोशिया बनाए हैं। फिर नेक्स्ट में, फिर नेक्स्ट में, फिर नेक्स्ट में एक डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में दो बनाएंगे एक ही चेन में। तो इस तरीके से हम हर फोर्थ चेन में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, राउंड को कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से फिर हम नेक्स्ट राउंड में हर फिफ्थ चेन में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, हर सिक्स चेन में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरीके से देखिए हमारे फ्लैट घेरा बनना स्टार्ट हो गया है। तो इस तरह से हम अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग एक फ्लैट घेरा बना के तैयार कर लेंगे। उसके बाद मैं आपको आगे का डिज़ाइन बताऊंगी।
देखिए, हमने अपनी ड्रेस का घेरा बना लिया है। यहाँ पे one two three four five, five row हमने इसकी कंप्लीट की है। हमें अपने ड्रेस का घेरा इतना ही रखना है, आप चाहो तो इसे बड़ा भी रख सकते हो। अब इसके आगे का डिज़ाइन हम रेड से बनाएंगे। तो पहले मैं यहाँ रेड धागे को स्लिप स्टिच कर लूँगी, फिर यहीं पे एक सिंगल क्रोशिया, धागे को पीछे से खींच लूँगी, थोड़ा टाइट हो जाएगा ये, और साथ में लेके चलूँगी। फिर फिर एक दो, दो चेन बनाएंगे और जहाँ पे ये हमने सिंगल क्रोशिया किया है, धागा स्टार्ट किया, यहीं पे हम दो डबल क्रोशिया और बनाएंगे। एक सेम प्लेस पे एक और, फिर उसके बाद एक दो, दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड में हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर एक दो, दो चेन और सेम प्लेस पे फिर से दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक सेम प्लेस पे एक और। अब फिर से एक दो, दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड चेन में एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक दो, दो चेन बनाएंगे और सेम प्लेस पे दो डबल क्रोशिया, एक दो, फिर एक दो, दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड में सिंगल क्रोशिया। तो इसी तरीके से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। तो देखिए हमारा ये राउंड कंप्लीट हो गया है। अब जो तीन की एक चेन थी स्टार्टिंग में, इसकी थर्ड चेन में हम इसको यहाँ स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट चेन में हम यहाँ स्लिप स्टिच करेंगे।
अब हम धागा चेंज करेंगे। फिर से हम ये ऑफ वाइट वाला धागा यूज़ करेंगे। तो यहाँ स्लिप स्टिच कर लिया, फिर एक दो, दो चेन बना के हम यहाँ पे, और जो हमने बीच में सेकंड वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हमने स्लिप स्टिच किया है यहाँ पे, तो यहीं पे हमने सेम प्लेस पे तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक, दो, तीन। पहले हमने एक स्लिप स्टिच करके दो चेन ले ली थी, टोटल तीन चेन हो गई थी और तीन डबल क्रोशिया एक ही, एक ही चेन में। फिर उसके बाद यहाँ पे जो सेकंड वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर जो चेन है इसमें हमने इसको यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करना है। फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम प्लेस पे तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन। अब फिर से जो सेकंड डबल क्रोशिया है उसकी चेन में इसको यहाँ सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम प्लेस पे तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन। अब फिर से जो सेकंड डबल क्रोशिया है उसकी चेन में सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर एक दो और फिर सेम प्लेस पे तीन डबल क्रोशिया। तो इस तरीके से हमारा ये डिज़ाइन बनता जाएगा। तो पहले हम राउंड को कंप्लीट करेंगे, फिर आगे का डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिए हमारा ये राउंड भी यहाँ कंप्लीट हो गया है। अब जो इसकी जो हमने स्टार्ट की थी यहाँ पे फर्स्ट में स्लिप स्टिच किया था, यहाँ पे हम इसको स्लिप स्टिच कर देंगे और फिर नेक्स्ट चेन में उसी फर्स्ट चेन में जो स्लिप स्टिच किया था उसके नेक्स्ट में हम इसको एक बार और स्लिप स्टिच करेंगे, फिर एक बार और एक ही चेन की तीनों चेन में हम एक एक बार स्लिप स्टिच करते हुए ऊपर की ओर आएंगे इस तरीके से। अब इसके बाद एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और जो यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया किया था उसकी जो दो चेन बनाई थी उसकी फर्स्ट चेन में हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर उसके बाद एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। फिर से जो सिंगल क्रोशिया किया उसकी जो फर्स्ट चेन है उसमें यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर से एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और यहाँ पे हम इसको सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो इस तरीके से देखिए ऐसे आएगा।
तो अगर आपका यहाँ खिंचाव आए तो यहाँ पे आप चार के जी के पाँच चेन भी बना सकते हो। तो राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो देखिए हमने अपना ये राउंड भी कंप्लीट कर लिया है और इस तरीके से ये चेन बन के तैयार हुई है। देखिए दिख रही है आपको, ये देखने में बहुत प्यारी लग रही है। देखिए आप अपने डिज़ाइन को यहाँ भी फिनिश कर सकते हो और डेकोरेशन के लिए आप यहाँ पे मोती भी लगा सकते हो। अब इसके आगे का डिज़ाइन बताती हूँ मैं आपको। जहाँ हमने स्टार्ट किया था उसी चेन में हम फर्स्ट वाली चेन में यहाँ इसको स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरीके से। अब हम फिर से रेड वाला धागा यूज़ करेंगे यहाँ आगे के डिज़ाइन के लिए। तो पहले इस चेन में हम यहाँ पे एक बार और स्लिप स्टिच करेंगे। अब हम चेन में आ गए यहाँ, फिर एक चेन, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। अभी हम यहाँ पे सात बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। तो तीन की एक चेन को एक डबल क्रोशिया मानेंगे हम और सात डबल क्रोशिया, तो टोटल आठ हो गए हैं यहाँ पे। फिर उसके बाद नेक्स्ट चेन में एक सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट लूप है ये, इसमें फिर से हम आठ बार डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। फिर नेक्स्ट लूप में हम यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर नेक्स्ट में हम फिर से हम आठ बार डबल क्रोशिया करेंगे। तो ये डिज़ाइन हमारा इस तरीके से बन के आएगा। तो राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो देखिए हमने अपने लास्ट राउंड भी यहाँ कंप्लीट कर लिया है। अब जहाँ से हमने स्टार्ट किया था उसी की थर्ड चेन में हम यहाँ इसको कंप्लीट कर देंगे स्लिप स्टिच करके। फिर एक चेन और धागे को कट कर देंगे यहाँ पे। वाइट वाले धागे को भी यहाँ कट कर देंगे हम, ऑफ वाइट धागे को भी यहाँ कट कर देंगे और पीछे की तरफ एडजस्ट कर देंगे। तो हमारी ड्रेस इस तरह से बनके तैयार हुई है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है देखने में। आप डेकोरेशन के लिए कोई भी मोती यूज़ कर सकते हैं इसमें। जैसे कि मैंने मल्टी कलर के मोती लिए हैं तो मैं यहाँ लगा दूंगी पूरे घेरे पे, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इस तरीके से ये मोती लगा दिए हैं बीच में। आप चाहो तो यहाँ भी लगा सकते हो। जैसे इस तरह के बटन भी, ये मैं आपको रख के दिखा देती हूँ ऐसे। ये मैं लगा नहीं रही हूँ इसमें, इसमें अटैच नहीं करूँगी ये। आप चाहो तो इसको अटैच भी कर सकते हो। तो मैं एक आइडिया दे रही हूँ आपको, ये ऐसे लगा के।
तो आप इस तरीके से भी ये बटन लगा सकते हो और यहाँ भी लगा सकते हो ऐसे पीछे की तरफ। तो ये इस तरीके से भी बटन लगा सकते हो आप और अपनी ड्रेस को और भी सुंदर सा बना सकते हो। इस ड्रेस को बड़े कान्हा जी के लिए आप पहले घेरे को बढ़ाओगे, जैसे कि मैंने बताया है पहले भी कई वीडियो में, फिर उसके बाद ये डिज़ाइन स्टार्ट करोगे। और छोटे कान्हा जी के लिए भी सेम यही प्रोसेस करना है आपको, सेम यही प्रोसेस फॉलो करना है। पहले ये घेरे को कम करेंगे और फिर उसके बाद डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की वीडियो, प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.